हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BMTE 144 सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैथमेटिक्स के कोर्स के बारे में। आज की ये वीडियो इस कोर्स के बारे में यानी कि BMTE 144 Numerical Analysis को लेकर है। आज की इस वीडियो में आपको पेपर का ओवरव्यू दूंगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊंगा, असाइनमेंट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने नहीं आ रहे, इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या हैं और भी कई सारे पॉइंट, पेपर कितने मार्क्स का आएगा, एक्सेट्रा, बहुत सारे पॉइंट आज की स्पीड में क्लियर आउट करूंगा। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए है जिनको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, जिनको इंपॉर्टेंट टॉपिक समझने हैं। आज की स्पीड में सारे ही पॉइंट BMTE 144 को लेकर क्लियर आउट करूंगा, आपको बताऊंगा, सभी इंपॉर्टेंट मटेरियल भी आपको प्रोवाइड करूंगा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, सारी पॉइंट क्लियर आउट होंगे। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको मिलती रहे। साथ ही साथ अगर आप लोग हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके चैनल के परमानेंट मेंबर भी बन सकते हैं। आइए स्टूडेंट बात करते हैं आपके कोर्स के बारे में। तो आज का जो हमने कोर्स लिया है BMTE 144 Numerical Analysis है, ये आपका इलेक्टिव कोर्स है फाइनल ईयर के अंदर, यानी सिक्स सेमेस्टर BSc जी और PAG के अंदर। अब पहले नंबर पे मैं बात कर लेता हूँ आपकी असाइनमेंट्स को लेकर, बट उससे पहले जो हमारे सबसे इम्पोर्टेंट है वो है आपका क्वेश्चन पेपर, कि क्वेश्चन पेपर का ब्लूप्रिंट क्या रहने वाला है। जैसे ही आपको पता है पहला पेपर आपका हो चुका है जून 2022 में और पहली बार ये आपका Numerical Analysis BMTE 144 का पेपर हुआ है। इसकी बात करूं तो ये आपका मैक्सिमम जो मार्क्स, जैसे कि हम ऑलरेडी बता चुके हैं, 100 मार्क्स का आया था और ये मैंने ऑलरेडी आपको चैनल के माध्यम से बताया था। यहाँ पे ब्लूप्रिंट दिया था क्वेश्चन पेपर का, आप लोग उसे देख लेना। 100 मार्क्स का पेपर और आपका टाइम ड्यूरेशन 3 आवर्स की। इसमें बात करें जो आपकी ओवरऑल जो स्ट्रक्चर यहाँ पे डिफाइन है, तो क्वेश्चन नंबर 1 जो कि कंपलसरी है और ये आपका 20 मार्क्स का रहता है, जिसमें 10 पार्ट्स होते हैं, हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का रहता है, ठीक है। इसके बाद में बात करें do any 8 question from the question number 2 to 10। अब आपको कोई भी 8 क्वेश्चन करने हैं जो सेकंड क्वेश्चन से लेके 10 पे तक है, ठीक है। यानी कि ओवरऑल अगर हम बात करें तो आपकी 8 क्वेश्चन 80 मार्क्स और ये पहला क्वेश्चन 20 मार्क्स, तो हो गए आपकी 100 मार्क्स का ओवरऑल पेपर। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पेपर रहेगा। पहला क्वेश्चन जो कि 10 क्वेश्चन रहेंगे, ट्रू एंड फॉल्स, साथ ही साथ शॉर्ट प्रूफ देना है। अगर आप सिर्फ ट्रू एंड फॉल्स लिख के आओगे तो वहाँ पे आपके नंबर कट जाएंगे, नंबर नहीं मिलेगा। ओके, तो सिर्फ ट्रू एंड फॉल्स लिखने से काम नहीं चलेगा, आपको प्रूफ भी देना पड़ेगा। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन और सेकंड से लेकर 10 क्वेश्चन तक आपको सभी में दो-दो पार्ट्स देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आपको कोई भी 8 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। मैं याद रखिएगा यहाँ पे मैं, अ, पॉइंट्स जो पार्ट्स है वो नहीं कह रहा हूँ, 8 क्वेश्चन आपको कोई भी अटेम्प्ट करने हैं।
ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया हो कौन से आठ क्वेश्चन हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। सो ये है ओवरऑल आपका क्वेश्चन पेपर। अब यहाँ पे हम टॉपिक पे डिस्कस करते हैं कि कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो लगातार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और जो इस बार भी आने के चांसेस हैं। तो एक बार नोट कर लो सभी स्टूडेंट। जो पहला टॉपिक हमारा रहेगा वो है गॉस एलिमिनेशन। इसके अलावा गॉस जॉर्डन मेथड जो ये क्वेश्चंस में आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूं तो आपकी जो क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे उसमें आप देख पाएंगे कि आपके कई सारे मेथड आएंगे। जैसे अगर मैं बात करूं जो हमने पहला टॉपिक आपको लिखवाया है गॉस एलिमिनेशन, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देखिए गॉस जॉर्डन मेथड इधर है और गॉस एलिमिनेशन मेथड से ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी रहेंगे, आगे मैं बताऊंगा। गॉस एलिमिनेशन मेथड आपको नोट करना है और गॉस जॉर्डन मेथड भी आपको करना है। उसके बाद में एल यू डिकम्पोजिशन है जो आपका फोर्थ क्वेश्चन इसी से बना हुआ है, सॉरी सेकंड क्वेश्चन आपका इससे बना हुआ है एल यू डिकम्पोजिशन से, और ये क्वेश्चन आपका टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा एक और जो टॉपिक सबसे ज़्यादा चर्चित है वो है न्यूटन रैप्सन मेथड। इससे कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिले। टू मार्क्स में यहाँ पर क्वेश्चन है, इसके अलावा यहाँ पर थ्री मार्क्स में एक और क्वेश्चन आपको इसी मेथड से देखने को मिलेगा। तो ये मेथड भी आपका इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करूँ यार एक आपकी जो एम बी टी थ्योरम है, ठीक है, वो भी आपकी इंपॉर्टेंट है, उससे भी क्वेश्चन आपको सिक्स मार्क्स में देखने को मिलता है। यहाँ पर मीन वैल्यू थ्योरम एमबीटी, और ये अप्रोक्सीमेशन वाले क्वेश्चन जो आपने ट्वेल्थ में भी किए हैं और कैलकुलस में भी आपके इंक्लूडेड हैं, तो आप इस क्वेश्चन को भी जरूर से ओके। इसके बाद में हम बात करें एक जो इम्पोर्टेंट टॉपिक और है वो है ऑनर्स मेथड, जो कि आपको सेकंड क्वेश्चन के बी पार्ट में देखने को मिल जाता है। देखिए ऑनर्स मेथड जो आपको करना है। इसके बाद मैं डियर बात करूं तो यहाँ पे गॉस जॉर्डन मेथड है, ठीक है, गॉस एलिमिनेशन है और एक गॉस जॉर्डन मेथड भी है जो आपको करना है। उससे भी क्वेश्चन बन रहे हैं और प्रीवियस ईयर में भी रिपीट हुए हैं। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, इससे इन्वर्स प्रूव करने को आएगा मैट्रिक्स का, फाइव मार्क्स का टॉपिक रहेगा, तो यार जरूर से करना। ये फोर एंड फाइव में आपका डिवाइड कर देंगे, doesn't matter but topic important रहेगा। इसके बाद में eigen value and eigen vector से भी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इनको भी आप ज़रूर से करके जाएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद में अब हम बात करते हैं कि आपके ओवरऑल जो क्वेश्चन है ना इस पेपर में वो कहाँ से आ रहे हैं। देखिए ये क्वेश्चंस कई सारे जो अभी मैंने एनालाइज किए, क्योंकि मैं आपकी बुक से और दूसरा आपके प्रीवियस ईयर, अब प्रीवियस ईयर कहोगे सर प्रीवियस ईयर कौन से अवेलेबल है, because एक ही बार एग्जाम हुआ है। तो डियर आपका जो एम टी टेन है वो आपका इस कोर्स के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर रहेगा, ठीक है। एम टी टेन कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, उसके लिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करूँगा। खैर अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से रहेंगे।
सबसे पहले बुक से हम बात कर लेते हैं कि बुक से आपको कौन-कौन सी करने हैं। तो देखिए, जब भी आप बुक ओपन करोगे और आप बुक से क्वेश्चन करोगे तो मैं कहूँगा कि जो एग्जाम्पल है ना वो ज़रूर से आप करना, because example से डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे ये आप देख पा रहे हो, find an approximate value of root cubical root three of twenty six, तो आपको ये भी अप्रोक्सीमेट प्रूव करने को आएगा और डायरेक्ट एग्जाम्पल से क्वेश्चन आ रहे हैं। ये आप देखोगे तो आपका ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में हम बात करें तो ये आपका लास्ट से आप देख लीजिए, यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये क्वेश्चन टेंथ का ए पार्ट आपको डायरेक्ट एग्जाम्पल से पूछा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा डियर आपकी जो पहले क्वेश्चन है, जैसे ये वाला क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको इंटरवल प्रूव करने को है, ये भी आपका एग्जाम्पल से ही आया हुआ क्वेश्चन है। अब एग्जाम्पल कहाँ से हैं वो भी आप देख लो, मीन वैल्यू के ही एग्जाम्पल यहाँ पे कई सारे इंक्लूडेड हैं, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। पर सिमिलर सी बात है कि रूट इन बिटवीन होना चाहिए, अगर आ जाता है तो देन आपका रियल रूट होगा, सॉल्यूशन होंगे, अदरवाइज नहीं। तो आपको बुक में से अगर कर रहे हो तो एससीक्यू टाइप और सॉल्व एग्जाम्पल वो आपको करने हैं, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन वहाँ से उठ रहे हैं मैथमेटिक्स में। दूसरा जो मैंने मेथड बताए हैं उनको भी ज़रूर से करने हैं, ओके। अब यार बात करते हैं असाइनमेंट से कौन-कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो असाइनमेंट से भी आपके कई सारे क्वेश्चन आए हैं इसमें और कई सारे टॉपिक भी रहे हैं, जैसे गॉस एलिमिनेशन मेथड हो गया, गॉस जॉर्डन मेथड हो गया, ये डायरेक्ट असाइनमेंट के क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि असाइनमेंट से क्वेश्चन नहीं आ रहे, क्वेश्चन काफ़ी बन रहे हैं। इसके अलावा सॉल्यूशन से आ जाता है, जैकोबी मेथड इसमें नहीं पूछा है, ठीक है, आपके एग्जाम में नहीं आया, लेकिन ईजन वैल्यू आई है, ईजन वेक्टर आया है, ठीक है, पावर मैट्रिक्स आपसे पूछी गई है। इसके अलावा आपसे अगर हम बात करें तो आपकी एक दो क्वेश्चन और जो आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं वो मैं यहाँ से बता दूं। जैसे आपको फॉर्मूला टेबल से आ जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। इसके अलावा आपसे अप्रॉक्सीमेशन वैल्यूज़ के रिगार्डिंग आते हैं, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन निकालने को, ओके। इसके बाद में अगर हम बात करें तो ये क्वेश्चन आपके असाइनमेंट से लिए गए हैं कई सारे, और एक क्वेश्चन जो आपका प्रीवियस ईयर में देखने को मिलता है फाइव ए, जो पाँचवीं का ए पार्ट है, वो भी आपका असाइनमेंट से क्वेश्चन लिया गया है। ये वाला क्वेश्चन जो आप देख पा रहे हैं ये असाइनमेंट का क्वेश्चन है। इसके अलावा आपसे न्यूटन रैप्सन मेथड और सेकेंड मेथड ये दोनों ही आपसे इसमें प्रूव किए गए हैं और पूछे गए हैं सॉरी आपसे, और ये एग्जाम में न्यूटन रैप्सन मेथड काफ़ी बार पूछा जा रहा है, तो यार एक बार ध्यान से इस क्वेश्चन को भी कर लेना बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके अलावा ये equation positive root and interval के रिगार्डिंग पूछा हुआ है, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जामिनेशन में डेफिनेटली आया हुआ है, तो जरूर से करना। इसके अलावा और क्वेश्चंस की बात करें तो आपका दो तीन टॉपिक तो हमने बता ही दिया आपको, एक तो सॉल्यूशन वाले भी आपसे आएंगे, बाकी यहाँ पे एल यू डिकम्पोजिशन का क्वेश्चन असाइनमेंट में नहीं पूछा गया है, ठीक है, असाइनमेंट में इससे क्वेश्चन नहीं आया है।
लेकिन अब यार ये तो हो गए असाइनमेंट से कितने परसेंट आ रहे हैं, तो अगर मैं परसेंटेज में बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे बहुत कम परसेंटेज रह रही है, लगभग 40% कह सकते हो, 30 से 40%। लेकिन टॉपिक की अगर बात करूँ तो 70% टॉपिक आपके असाइनमेंट से लिए जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि असाइनमेंट के टॉपिक नहीं आ रहे हैं। ओके, अब सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं, डायरेक्ट कहो टॉपिक से कहो, वो है प्रीवियस ईयर। आप प्रीवियस ईयर पे एक बार नज़र डाल लें, क्योंकि प्रीवियस ईयर से कई सारे क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। तो पहले तो मैं आपको टिक आउट कर देता हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर से आए हैं, क्योंकि मैंने मार्क करके रखे हैं और आप सभी को बताता चलूँगा ताकि आप लोग नोट कर पाएँ और इसी से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे। जैसे पहला क्वेश्चन जो आप मार्क करेंगे वो है सेकंड का ए पार्ट, एल यू डिकम्पोजिशन। ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा गया है जून 2021 में, आपको देखने को मिल जाएगा। ये एम टी टेन के अंदर पहले क्वेश्चन का ए पार्ट है। ओके, मैं उस क्वेश्चन को नहीं दिखा रहा हूँ, बाकी आप लोग देख लेना। आप चाहो तो मैं चलो दिखा ही देता हूँ ताकि स्टूडेंट ये ना कहें कि सर आए ही नहीं है क्वेश्चन, राइट। ये हमारे दिसंबर 2021 है, इससे पहले हमारा जून 2021 पे हम जाएंगे, जिस क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं। देखिए पहला ही क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए एल यू डिकम्पोजिशन का डायरेक्ट सिमिलर क्वेश्चन है आपका, और ये 4 मार्क्स में यहाँ पे भी पूछा है और वहाँ पे भी आपका 4 मार्क्स में आया हुआ है। ठीक है, अब इसी के सेकंड पार्ट पे हम बात कर लेते हैं, because second part भी आपका M T, M T ten के अंदर से जून 2021 से ही पूछा हुआ है, 3 मार्क्स का ये क्वेश्चन रहे, और ये भी आप देख लेना because फिर आपके पेजेस लॉन्ग हो जाएंगे। ठीक है, तो ये दोनों क्वेश्चन रिपीटेड हैं। इनफैक्ट एल यू डिकम्पोजिशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्रीवियसली काफ़ी बार पूछा गया एम टी टेन के अंदर। मैं पी डी एफ प्रोवाइड करूँगा, उसमें आप लोग आराम से मैच कर लेना। ठीक है, इसके बाद में डियर एक और क्वेश्चन नेप्शन और सॉरी न्यूटन रैप्सन मेथड के अंदर से क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन भी आपके एम टी टेन के अंदर जून 2021 से लिया गया है, प्रीवियस ईयर से ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। इसके बाद में बात करूं तो आपका फिफ्थ का ए पार्ट जो हमने असाइनमेंट से आपको बताया, असाइनमेंट से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया है। इसके बाद में एक और क्वेश्चन जून 2021 से फिर से पूछा हुआ है, डायरेक्ट क्वेश्चन कह लो या फिर आप ये कह लो मेथड पूछे, वैल्यूज थोड़ी सी चेंज कर दी है, बाकी एज it it question है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, सिक्स का ए पार्ट यानी छठे क्वेश्चन का ए पार्ट। सेकंड क्वेश्चन का आपको ओवरऑल इंपॉर्टेंट है, इसमें से ए पार्ट आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा न्यूटन रैप्सन मेथड जो पूछा जा रहा है। इसके बाद में आप जाएंगे छठे क्वेश्चन के ए पार्ट में, ये टॉपिक आपका और ये क्वेश्चंस वैल्यूज चेंज करके आपका डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं, कई बार आपका दिया गया है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, आप लोग जरूर से ही करके जाना।
एक सबसे ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन जो मुझे देखने को मिला है वो है आपका सिक्स का बी पार्ट। ये आपको प्रीवियसली तीन चार पेपर में देखने को मिल ही जाएगा ये क्वेश्चन। कई बार ये फोर मार्क्स में पूछा जा रहा है, कई बार थ्री मार्क्स में। तो ये क्वेश्चन कोई भी स्टूडेंट छोड़ के नहीं जाएगा। ये ऑपरेटर से क्वेश्चन है तो यार ज़रूर से करके जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। हो सकता है इस बार भी ये क्वेश्चन डायरेक्टली सिमिलर वैल्यूज़ के साथ में दे दें, क्योंकि सेम क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, कोई भी वैल्यू में चेंज नहीं किया जा रहा। ऑल राइट, ये क्वेश्चन आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ये थ्री एंड फोर मार्क्स में पूछा जा सकता है। इसके बाद में डियर बात करूं तो आपका एक और क्वेश्चन जो आपको देखने को मिल जाएगा वो है आपका एट्थ का बी पार्ट। एट्थ क्वेश्चन पे जाएंगे तो बी पार्ट आपका जो इनवर्स मैट्रिक्स वाला है ये भी आपका जून 2021 में पूछा गया, सेम क्वेश्चन, ठीक है, Gauss Jordan method same question पूछा गया, आप लोग देख लेना। ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो पेपर में ये लगातार पूछा गया है। इसके बाद में आपको गॉस एलिमिनेशन मेथड से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं जून 2022 के टर्म एग्जाम में और जून 2021 के टर्म एग्जाम में। जरूर से इस क्वेश्चन को करके जाना, ऐसे क्वेश्चन आपसे आएंगे ही कि आपको लीनियर इक्वेशन दी होगी, आपको गॉस एलिमिनेशन मेथड यूज़ करके उसे सॉल्व करना है, उसकी वैल्यूज़ आपको निकालनी है। तो नाइन्थ का ये पार्ट भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद में अप्रॉक्सीमेशन वैल्यूज़ का क्वेश्चन एमबीडी थ्योरम से आपका डेफिनेटली आने वाला है, तो यार आप इसे भी करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपका प्रीवियसली तो नहीं आया लेकिन एग्जाम्पल से डायरेक्टली उठ के आया है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद में प्रीवियसली बात करें तो फरवरी 2021 एम टी टेन के अंदर आपको एक क्वेश्चन और देखने को मिल जाता है, एज एडेड क्वेश्चन है, मैं आपको दिखाई देता हूँ। फरवरी 2021 पे हम लेके चलते हैं आपको, दिसंबर 2021 हो गया, फरवरी 2021 के जो क्वेश्चन पेपर है एम टी टेन का, उसमें आपको ये क्वेश्चन देखने को, अच्छा जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा था ना वो ये रहा क्वेश्चन एज एडेड पूछा हुआ है। इसके अलावा आपको एक और क्वेश्चन जो मैं दिखाना चाहूँगा, जैसे गॉस इनवर्स मैट्रिक का क्वेश्चन आपको डायरेक्टली देखने को मिल रहा है। जो क्वेश्चन हम बात करें वो है फरवरी 2021 के अंदर में। और देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन डायरेक्टली आया हुआ है। आप जो लास्ट क्वेश्चन देखोगे अपने क्वेश्चन पेपर का टेंथ का बी पार्ट, सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिला है, यानी कि प्रीवियस ईयर से ये क्वेश्चन पूछा हुआ है डियर। यहाँ पर भी फोर मार्क्स और आपके पेपर में भी फोर मार्क्स में। तो ये है रहेंगे आपकी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और न्यूटन रैफसन मेथड यार बार बार पूछ रहे जा रहे हैं, तो इनको करके जाना। तो मैंने आपको क्लियर आउट किया कि आपके कोर्स में कौन से क्वेश्चंस आपके रहने वाले इंपॉर्टेंट, कौन से टॉपिक हैं। जो अभी मैंने क्वेश्चंस आपको बताए प्रीवियस ईयर से, लगभग 50% से भी ज़्यादा क्वेश्चन आपके रिपीटेड हुए हैं। कुछ क्वेश्चन स्टेटमेंट वाले हैं तो उसमें वैल्यूज़ चेंज होती हैं, स्टेटमेंट चेंज होती है तो वो क्वेश्चन डिफरेंट रहते हैं।
अगेन मैं बात बोल रहा हूँ कि ये मैथमेटिक्स है, हिंदी या फिर इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स नहीं है जिसमें आपको सिमिलर चीज़ें देखने को मिलेंगी। मैथमेटिक्स में आपके क्वेश्चंस में वैल्यूज़ चेंज होती हैं, टॉपिक सिमिलर रहते हैं, टॉपिक्स को करिए, आप लोग ज़रूर से पास हो जाएंगे और एक अच्छे स्कोर भी निकाल लोगे। जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बताए वो लगभग 50 मार्क्स के अप्रॉक्स हैं, उनको ही कर लेते हो तो आप इजीली पास हो रहे हो और ये कम टाइम कंज्यूम करेंगे। ऑल राइट, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब मैं डेफिनेटली बात कर लेता हूँ कि आपको ये पीडीएफ्स कहाँ से मिलेंगी। अब ये 5 ईयर की जो मैं पीडीएफ प्रोवाइड करूँ, ये ना केवल 5 ईयर बल्कि 6 ईयर है, because इसमें जून 2022 का भी क्वेश्चन पेपर आपको इंक्लूडेड मिलेगा, तो आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग कहीं भी और भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग सिंपली हमारी वेबसाइट पे आएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ पे नोट सेक्शन आपको ओपन करना है। नोट सेक्शन में आने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पर पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा। ये रहा आपका BMTE 144। आप सिंपली यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर पाएंगे। कुछ इस प्रकार से आपका पीडीएफ ओपन हो जाता है। इसे आप इजीली विजिट कर सकते हो, देख सकते हो, इसके अलावा डाउनलोड भी कर सकते हो, ताकि आप इजीली डाउनलोड करके अपना रख पाओ, ताकि आपको बार बार नेट यूज़ ना करना पड़े। ठीक है, बाकी जो असाइनमेंट है वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा और जो स्टडी मटेरियल है वो ई ज्ञान कोश पे आपको मिल जाएगा। तो आपको कहीं भी और मटेरियल के भटकने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको एक भी रुपया पे करने की आवश्यकता है। ऑल राइट, ये थे important question topic, previous year question paper, साथ ही साथ पेपर का ब्लूप्रिंट जो आज की इस वीडियो में मैंने आपको प्रोवाइड किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करना, फीडबैक अपनी कमेंट बॉक्स में जरूर से साझा करना, साथ ही साथ आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।